बल और गति के नियम, ये चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, इसको अच्छी तरह समझ लिया और इसमें जो किताब के पीछे अभ्यास प्रश्न और बहुत सारे न्यूमेरिकल्स दे रखे थे उन सभी को हमने हल कर लिया और हमको अच्छी तरह समझ में आ गया। कुछ और प्रश्न जो कि हमें न्यूमेरिकल्स के बारे में और चैप्टर्स के बारे में हमारी समझ को पक्का करेंगे, हमें प्रैक्टिस देंगे, उन सवालों को हम आज और हल कर लेते हैं, जिससे कि हम जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाएंगे उतनी ज़्यादा हमारी समझ बनती जाएगी और प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, तो हम थोड़ा सा परफेक्शन की तरफ बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो पहला सवाल है, एक पानी का टैंकर जिसकी ऊंचाई के दो तिहाई भाग में पानी भरा है तथा वह एक समान गति से गतिमान है, अचानक ब्रेक लगने पर पानी का बहाव होगा। तो टैंकर चल रहा है तो उसके अंदर जो पानी है वो भी गतिमान हो गया और जैसे ही गाड़ी में ब्रेक लगे तो पानी उछल के किस तरफ जाएगा? जैसे ही ब्रेक लगेंगे तो पानी भी आगे की तरफ गतिमान है, तो ब्रेक लगते ही पानी अपनी गति के जड़त्व में रहेगा, तो वो पानी कैसा उछलेगा? आगे की तरफ उछलेगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, दो बल एफ वन व एफ टू एक वस्तु पर चित्रानुसार कार्य कर रहे हैं, वस्तु का त्वरण होगा। तो देखो एक वस्तु दिखाई गई है पाँच किलोग्राम की, इस पर दो बल कार्य कर रहे हैं। बल लगने की दिशा कैसी है? विपरीत दिशा है। इसका मतलब दोनों के बल की मान भी अलग अलग है, एक एक में पचास न्यूटन का बल लग रहा है, दूसरे में पैंसठ न्यूटन का बल लग रहा है। इसका मतलब बल तो कैसा है? असंतुलित बल है, यानी कि वस्तु में मूवमेंट होगा, वस्तु में गति होगी बल लगने के बाद, लेकिन वो कितना बल इसके ऊपर कार्यरत होगा? तो देखो पचास न्यूटन का बल इधर से लग रहा है और यहाँ पे पैंसठ न्यूटन का बल लग रहा है, तो इस पैंसठ में से पचास न्यूटन का बल तो इस वाले बल से बैलेंस हो रहा है, संतुलित हो रहा है। ठीक है, तो वो तो हो जाएगा शून्य। तो कुल कितना बल कार्य करेगा एक्चुअली इस वस्तु के ऊपर? पंद्रह किलोग्राम का, क्योंकि पैंसठ माइनस पचास हो जाएगा, पैंसठ माइनस पचास हो जाएगा पंद्रह किलोग्राम का, पंद्रह न्यूटन का बल कार्य करेगा इसके ऊपर। ठीक है, तो त्वरण हमको ज्ञात करना है, त्वरण हम ज्ञात कर लेंगे F बराबर एम ए वाले सूत्र से। A से हमको निकालना है तो आ जाएगा F बराबर m। तो F कितना है हमने निकाले हैं यहाँ पे पंद्रह, और द्रव्यमान कितना है पाँच किलोग्राम का, यानी कि तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर का इसके ऊपर बल, इसके ऊपर त्वरण कार्य करेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला सवाल है, जब एक पाँच किलोग्राम वाली वस्तु पर बल लगता है तो उसका वेग आठ मीटर पर सेकंड से बारह मीटर पर सेकंड चार सेकंड में हो जाता है, तो बल का परिमाण होगा। तो अब बल हमको ज्ञात करना है। ठीक है, हमको क्या ज्ञात करना है? बल ज्ञात करना है। अब क्या क्या दे रखा है हमको सवाल में ये सोचना है। तो दे रखा है हमको पाँच किलोग्राम, यानी कि m हमें दे रखा है आठ मीटर पर सेकंड से बारह मीटर पर सेकंड हो गया, यानी कि आठ तो हो गया u और बारह हो गया v और चार सेकंड हो गया t हो गया। ठीक है, तो बल का परिमाण ज्ञात करना है तो F बराबर ma। गति के प्रथम समीकरण से हम जानते हैं कि a का मान क्या होता है, v minus u upon t। Values को रख लेंगे और उत्तर को निकाल लेंगे। तो पाँच, v का मान कितना है बारह माइनस आठ अपॉन t कितना है चार सेकेंड। ठीक है, तो पाँच, बारह में से आठ गई, चार बचे, चार और चार कैंसिल हो जाएंगे तो बचा पाँच। तो F का मान कितना आ जाएगा पाँच न्यूटन, यानी कि C वाला आंसर सही है। तो इस तरह से हमको न्यूमेरिकल करते जाना है। अगला सवाल है, एक ट्रक चौपन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गतिमान है। ट्रक ड्राइवर अचानक ब्रेक लगाता है और ट्रक को पाँच सेकंड में विराम अवस्था में ले आता है। ट्रक का मंदन बल कितना होगा यदि ट्रक और ड्राइवर का द्रव्यमान चार सौ किलोग्राम है। तो ये हमको m पता लग गया, चौपन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गतिमान है, तो ये हो गया u। ठीक है, और ब्रेक लगाता है और ब्रेक लगाने से क्या होगा, विराम अवस्था में आ गई, इसका मतलब v हो गया शून्य। ठीक है, और पांच सेकंड में लगाता है तो वो हो गया टाइम। अब हमको ज्ञात करना है, f को ज्ञात करना है कि f कितना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमको क्या देखना है, जो u का मान दे रखा है वो चौपन किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है और हमको किस में लेना होता है, मीटर पर सेकंड में लेना होता है। तो हम क्या करेंगे, पहले चौपन किलोमीटर पर घंटे को चेंज करेंगे, चौपन गुणा एक हजार मीटर में चेंज कर दिया और एक घंटे में होते हैं छत्तीस सौ सेकंड, तो इसको हमने चेंज कर लिया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी। इस तरह से आ गया हमारे पास पंद्रह मीटर पर सेकंड। पंद्रह मीटर पर सेकंड का क्या हो गया, u का मान हो गया। ठीक है, अब हमको ज्ञात करना है F बराबर एम ए। तो m हमारे पास है चार सौ किलोग्राम। ठीक है, v कितना है, a का मान कितना हो जाएगा, v minus u upon t। ठीक है, चार सौ और v कितना है जीरो माइनस u कितना आ गया हमारे पास पंद्रह और वो कितना है समय t, t है हमारे पास पाँच सेकंड का। तो इसको हम हल कर लेंगे, चार सौ गुणा पंद्रह बट्टा पाँच यानी कि बारह सौ। तो बारह सौ न्यूटन का बल इस ट्रक और ड्राइवर, इस ट्रक को मंदन बल इसमें लगेगा। ठीक है, यहाँ पे ये माइनस में आ जाएगा क्योंकि ये माइनस के पंद्रह है, तो बारह सौ न्यूटन का बल इसमें लगेगा। अगला सवाल है, पाँच सौ किलोग्राम की एक बस पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से गतिमान है और उस पर इंजन द्वारा पाँच सौ न्यूटन का बल कार्य कर रहा है। बस पर दो सौ न्यूटन का घर्षण के कारण भी मंदन बल कार्य कर रहा है। बस पर बीस सेकंड बाद बस का वेग होगा। तो देखिए यहाँ पे भी वही बात है कि पाँच सौ न्यूटन का बल तो इंजन द्वारा लग रहा है और वो न्यूटन का जो बल लग रहा है उसको कौन कम कर रहा है, घर्षण बल कम कर रहा है। तो जो नेट बल लगेगा वो कितना हो जाएगा, पाँच सौ में से दो सौ घटा देंगे तो तीन सौ। तो बल का मान कितना हो जाएगा, तीन सौ न्यूटन का, क्योंकि इंजन तो लगा रहा है पाँच सौ न्यूटन का बल और घर्षण बल उसको कम कर रहा है दो सौ न्यूटन के बराबर वो बल कम हो जा रहा है। और पाँच सौ किलोग्राम की वस्तु है तो इसका मतलब हो गया m का मान हो गया पाँच सौ किलोग्राम। बस पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से गतिमान है तो u हो गया पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से गतिमान है। तो मंदन बल कार्य कर रहा है बस पर बीस सेकंड बाद बस का वेग क्या होगा, क्या ज्ञात करना है हमको, बीस सेकंड के बाद, यानी टी भी आ गया बीस सेकंड के बाद बल उसका बस का वेग क्या होगा। हमको क्या ज्ञात करना है, v का मान ज्ञात करना है। तो v का मान ज्ञात करने के लिए हमको ज्ञात करना होगा a, क्योंकि a या तो हमें पता हो a या फिर हमें पता हो v, दोनों ही हमको पता नहीं होते, तो हम a का मान कैसे ज्ञात करेंगे। देखिए F बराबर m a, ये एक सूत्र है, तो हमारे पास F का मान भी है, हमारे पास m का मान भी है, तो हम a find out कर लेंगे। तो F कितना है हमारे पास, a के हिसाब से निकालेंगे तो F बटा m, यानी कि F कितना है तीन सौ और m कितना है पाँच सौ, यानी तीन बटा पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण हमें मिल गया। अब हमसे पूछा है बस का वेग कितना होगा, यानी हमको ज्ञात करना है v। तो v ज्ञात करने के लिए हम गति का पहला समीकरण याद करते हैं, v बराबर u plus A T. तो u का मान है हमारे पास पाँच, a का मान हमारा निकल गया तीन बटा पाँच और t कितना है बीस दे रखा है, तो बीस हमने लिख लिया। पाँच चौक बीस, तो चार तिया बारह, बारह प्लस पाँच सत्रह, बारह और पाँच सत्रह, तो ये सत्रह मीटर पर सेकंड का वेग, अंतिम वेग इसका हो जाएगा। तो बी वाला आंसर इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक गोलकीपर फुटबॉल के खेल में बॉल को पकड़कर हाथों को पीछे की ओर ले जाता है। ऐसा करने से गोलकीपर बॉल पर ज़्यादा बल लगा पाता है, बॉल के द्वारा हाथ पर लगने वाला बल कम करता है, संवेग में परिवर्तन की दर को बढ़ाता है, संवेग में परिवर्तन की दर को कम करता है। तो वो क्या करता है, संवेग में परिवर्तन की दर को बढ़ाता है। दर बढ़ेगी, संवेग में परिवर्तन धीरे धीरे होगा तो उसके हाथ में चोट नहीं आएगी। तो वो क्या करता है, बल दर को कम करता है, दर को बढ़ाता है। अगला प्रश्न है, जब एक व्यक्ति किसी टावर के नीचे खड़ा होकर खड़े तनित ट्रैम्पोलिन पर ट्रैम्पोलिन पर कूदता है तो वह बुरी तरह से घायल हो जाता है, कम घायल होता है, बिल्कुल घायल नहीं होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ट्रैम्पोलिन एक ऐसा बना हुआ होता है जिसके ऊपर कूदते हैं तो वो भी वापस से आपको ऊपर की तरफ पुश करता है, यानी कि उसके ऊपर बच्चे कूद कर खेलते हैं। तो ऊपर से अगर टावर से उसके ऊपर कूद रहा है तो क्या होगा, वो वापस से उसके ऊपर प्रतिक्रिया करेगा और वो व्यक्ति वापस से ऊपर की ओर कूद जाएगा, तो वह बिल्कुल भी घायल नहीं होता है। उसके ऊपर जो लगने वाला बल है वो उसको स्पेस देता है, वो नीचे की तरफ चला जाता है, धंस जाता है। धंसने से क्या हो जाएगा, उसका संवेग कम हो जाता है और संवेग कम हो जाता है तो उस पर बिल्कुल चोट नहीं लगती और वो बिल्कुल घायल नहीं होता। ठीक है, अगला है, गति के तृतीय नियम के अनुसार क्रिया और प्रतिक्रिया हमेशा एक ही वस्तु पर कार्य करता है, हमेशा अलग अलग वस्तुओं पर विपरीत दिशा में कार्य करता है, एक ही परिमाण तथा दिशा की होती है, सामान्यतया एक दूसरे पर कार्य करते हैं। तो इसमें क्या उत्तर हो जाएगा, हमेशा अलग अलग वस्तुओं पर विपरीत दिशा में कार्य करता है। अगला प्रश्न है, रॉकेट निम्न सिद्धांत पर कार्य करता है, द्रव्यमान, ऊर्जा, संवेग, वेग। तो रॉकेट का जो पीछे वाला हिस्सा होता है वहाँ पे बहुत गैस भरी हुई होती है, वो गैसों की आपस में क्रिया की वजह से बहुत एनर्जी उत्पन्न होती है और वो इतनी एनर्जी, इतना टेम्परेचर बढ़ जाता है कि वो एनर्जी रिलीज होती है, निकलती है बाहर, तो वो इतनी ज़ोर से बाहर निकलती है कि उसके उसके दबाव से, उसके बल के फलस्वरूप वो रॉकेट ऊपर की तरफ उड़ने लग जाता है। तो वो कौन से सिद्धांत पे कार्य करता है, संवेग के सिद्धांत पर, जिसमें कि संवेग संरक्षण का नियम लागू होता है, क्रिया प्रतिक्रिया होती है। अगला नियम है, वस्तु का जड़त्व, संवेग व बल किस किस कारक पर निर्भर करते हैं। तो देखिए, जड़त्व निर्भर करता है, द्रव्यमान जितना होगा उतना ही जड़त्व होगा, ये हम जानते हैं। संवेग किस पे निर्भर करता है, संवेग का मान क्या है, संवेग का मान है द्रव्यमान गुणा वेग। तो जितना वेग होगा और द्रव्यमान होगा वो दोनों के ऊपर संवेग निर्भर करेगा। और बल किस पर निर्भर करेगा, बल निर्भर करेगा द्रव्यमान पर और वस्तु के त्वरण पर बल निर्भर करेगा। तो देखिए, जड़त्व द्रव्यमान पर, संवेग द्रव्यमान और वेग पर, बल द्रव्यमान और त्वरण पर निर्भर करता है।
फिर कुछ एक्स्ट्रा सवाल हमको दे रखे हैं, किताब में भी दे रखे हैं, तो वो भी हम करेंगे। कारण बताइए, सड़क दुर्घटना में जब वाहन तेज गति में होते हैं तब ज़्यादा बुरे होते हैं उनसे जब वे कम गति में होते हैं। तो कोई भी वाहन अगर बहुत स्पीड से चल रहा है तब व्यक्ति ज़्यादा क्यों घायल होता है और कम स्पीड से चलने में क्यों कम घायल होता है? क्योंकि उच्च गति से गतिमान वाहनों का संवेग ज़्यादा हो जाएगा, द्रव्यमान तो ज़्यादा है ही है और प्लस वेग भी ज़्यादा हो जाएगा। तो संवेग क्या है? द्रव्यमान गुणा वेग। तो अगर वेग भी ज़्यादा होगा, द्रव्यमान भी ज़्यादा होगा तो चोट भी ज़्यादा लगेगी। और अगर द्रव्यमान तो जो है सो है, लेकिन वेग कम होगा तो चोट लगने के चांसेस थोड़े से कम हो जाएंगे, इसलिए उसका संवेग ज़्यादा होता है तो चोट ज़्यादा लगती है। अगला सवाल है, जब एक कार तेज गति से चलते हुए मुड़ी है तो यात्री एक तरफ झुक जाते हैं। क्यों झुक जाते हैं एक तरफ? क्योंकि वो कैसी दिशा में होते हैं? गति जो जड़त्व होता है वो दिशा का जड़त्व होता है, क्योंकि यात्रियों के शरीर का नीचे वाला हिस्सा कार के साथ मुड़ जाता है, लेकिन ऊपर वाला हिस्सा जड़त्व के कारण अपनी दिशा नहीं बदलता और झुक जाता है। तो वो कौन से जड़त्व में होता है? दिशा के जड़त्व में होता है, तो वो बिल्कुल नहीं झुकता और पूरी की पूरी गाड़ी झुक जाती है, इसलिए वो दिशा नहीं बदलता। अगला है, एक वस्तु की गति की अवस्था में दूरी समय सारणी निम्नानुसार दे रखी है। तो पहले हम सारणी को समझते हैं। ये देखो समय दे रखा है एक दो तीन चार पाँच छः सात सेकंड दे रखे हैं और दूरी दे रखी है, यानी कि पहले सेकंड में तो एक मीटर की दूरी तय की गई है, दूसरे सेकंड में आठ मीटर की दूरी, तीसरे सेकंड में सत्ताईस मीटर की दूरी और सातवें सेकंड में तीन सौ तैंतालीस मीटर की दूरी तय की गई है। ठीक है, तो प्रश्न क्या पूछा है, त्वरण के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? क्या यह नियत है, बढ़ रहा है, घट रहा है या शून्य है? तो इस सारणी को देखकर हमें ये समझना है, इस सारणी के आधार पे हमें यह निष्कर्ष निकालना है कि क्या हो रहा है, नियत है या बढ़ रही है या घट रही है। दूसरा प्रश्न भी पढ़ लेते हैं, आप वस्तु पर लगने वाले बल के बारे में क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? तो देखिए ये जो सारणी है इसके आधार पर हम दूरी ज्ञात कर लेते हैं। तो दूरी तो हमको पता है, ठीक है, इस आधार पे जी दूरी वाले सूत्र के आधार पर हम त्वरण निकालते हैं। तो s बराबर ut plus half A T दूसरा वाला समीकरण है, तो u का मान हमको पता है, देखिए इस सारणी में दे रखा है, जो स्टार्टिंग वाला समय है वो ज़ीरो है, यानी दूरी उसने ज़ीरो तय करी है, तो इसका मतलब वो विराम अवस्था में था। ठीक है, दूरी उसने तय कर ली तीन सौ तैंतालीस मीटर, तो हमारे पास s का मान आ गया तीन सौ तैंतालीस मीटर। कितने सेकंड में करी? सात सेकंड में तय करी, तो ये भी हमारे पास आ गया। ठीक है, तो इस वाले सूत्र में इसका मान रख देते हैं, u हो गया जीरो, टाइम सात सेकंड हो गया और दूरी हो गई तीन सौ तैंतालीस मीटर। ये मान रख देंगे तो हमको किसका मान मिल जाएगा, a हमको पता लग जाएगा, जो कि हमसे सवाल में पूछा है कि त्वरण का क्या हो रहा है, घट रहा है या बढ़ रहा है। तो ए का मान निकल गया चौदह मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसका मतलब त्वरण बढ़ रहा है दूरी के समय के साथ साथ। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा है कि चूंकि त्वरण तो बढ़ रहा है तो निष्कर्ष निकलता है कि वस्तु पर असंतुलित बल कार्य कर रहा है। कौन सा बल कार्य कर रहा है? क्योंकि वस्तु में गति जब ही होती है जब उसके ऊपर असंतुलित बल कार्य करता है, नहीं तो अगर संतुलित बल होगा तो वस्तु ज्यों की त्यों रहेगी, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। अगला है बारह सौ किलोग्राम द्रव्यमान की कार को एक समतल सड़क पर दो व्यक्ति समान वेग से धक्का देते हैं। उसी कार को तीन व्यक्तियों द्वारा धक्का देकर पॉइंट दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न किया जाता है। कितने बल के साथ प्रत्येक व्यक्ति कार को धकेल पाते हैं? मान ले कि सभी व्यक्ति का समान पेशीय बल के साथ कार को धक्का दे रहे हैं। तो कार का वजन है बारह सौ किलोग्राम, तो m का मान हमको दे रखा है, धक्का देकर ये त्वरण उत्पन्न कर लिया, यानी कि हमको a का मान भी मिल गया। अब हमको ज्ञात करना है कि बल कितना लगा उसके ऊपर, तो ये सूत्र से हम ज्ञात कर लेंगे F बराबर एम ए, तो m का मान आ गया बारह सौ, त्वरण का मान हम लिख लेंगे तो दो सौ चालीस न्यूटन का बल लगा उस कार को धक्का देने में। तो प्रति व्यक्ति कितना योगदान है, एक व्यक्ति का कितना योगदान है, तो तीन व्यक्ति धक्का दे रहे हैं तो दो सौ चालीस में हम तीन से भाग दे देंगे तो अस्सी न्यूटन का बल प्रति व्यक्ति द्वारा लग रहा है। अगला प्रश्न है पाँच सौ ग्राम द्रव्यमान के एक हथौड़े द्वारा पचास मीटर पर सेकंड के वेग से एक कील पर प्रहार किया जाता है। कील द्वारा हथौड़े को बहुत कम समय में पॉइंट जीरो वन सेकंड में ही रोक दिया जाता है, तो कील के द्वारा हथौड़े पर लगाए गए बल का परिकलन कीजिए। तो पाँच सौ ग्राम है तो देखो ग्राम आ गया, इसका मतलब पहले हम इसको चेंज करेंगे किलोग्राम में, ये बात हमको हमेशा याद रखनी है। तो ये m का मान हम ज्ञात कर लेंगे। पाँच सौ मीटर पर सेकंड के वेग से एक कील पर प्रहार किया जाता है, तो उसके ऊपर प्रहार किया कील के ऊपर, यानी कि ये पचास क्या हो गया, u का मान हो गया। जब कील के ऊपर प्रहार करेंगे तो कील का कील मूव करने लगेगी, तो देखो u का मान हो गया पचास मीटर सेकंड। जब वो कील के ऊपर हथौड़े से प्रहार करेंगे तो जो अंतिम वेग होगा, क्योंकि वो हथौड़ा कील के ऊपर जाके रुक जाएगा, तो अंतिम वेग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और समय हो गया zero point one five second का, जीरो पॉइंट वन सेकेंड का है, ये एस है, एस। ठीक है, न्यूटन की गति के द्वितीय नियम के अनुसार F बराबर एम ए, तो A का मान v minus u upon t ज्ञात कर लेंगे और इस तरह से हल करके हम निकाल लेंगे कि माइनस दो हज़ार पाँच सौ न्यूटन का बल इसके ऊपर लगा है। ठीक है, अगला है बारह सौ किलोग्राम द्रव्यमान की मोटर कार नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की वेग से एक सरल रेखा के अनुदिश चल रही है। उसका वेग बाहरी असंतुलित बल लगने के कारण चार सेकंड में घटकर अठारह किलोमीटर पर सेकंड पर आर हो जाता है। त्वरण और संवेग में परिवर्तन का परिकलन करें, लगने वाले बल के परिमाण का भी परिकलन करें।
तो इसमें बारह सौ किलोग्राम तो क्लियर है, ये m का मान आ गया नब्बे किलोमीटर पर घंटे की वेग से एक सरल रेखा में। तो u का मान हमको दे रखा है नब्बे किलोमीटर पर आर, इसका मतलब नब्बे किलोमीटर पर आर को हमको सबसे पहले चेंज करना पड़ेगा मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो u का मान हमको मिल गया। इसी तरह से जो v का मान हमको दे रखा है वो भी kilometre per hour kilometre per hour में दे रखा है, उसको भी हम मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे। और चार सेकंड में घटकर हो रहा है तो t, ठीक है। तो त्वरण हमको ज्ञात करना है और संवेग में परिवर्तन हमको ज्ञात करना है, ठीक है। तो जो दे रखा है हमको कार का द्रव्यमान दे दिया, u हमको दे रखा है नब्बे किलोमीटर पर सेकेंड पर आर, तो इसको हमने चेंज कर लिया। जब एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं उसे गुणा कर लेंगे, एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं उससे भाग दे देंगे, तो हमको निकल गया पच्चीस मीटर पर सेकंड। त्वरण का मान हम निकाल लेंगे, तो त्वरण के a बराबर v minus u upon t सूत्र में मान रखकर हमको त्वरण मिल गया माइनस पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। अब हमको निकालना है संवेग में परिवर्तन, तो संवेग में परिवर्तन हो जाएगा अंतिम संवेग माइनस प्रारंभिक संवेग, तो हमने निकाल लिया उसका मान m v minus m u, इस तरह से निकाल लेंगे तो निकल जाएगा, ये आ जाएगा हमारा संवेग में परिवर्तन हो रहा है। और बल का परिमाण ज्ञात करने के लिए F बराबर एम ए, तो जो बारह सौ हमको दे रखा है और माइनस पाँच हमने निकाला त्वरण, तो इस तरह से हम पाँच निकाल लेंगे कि माइनस छः हजार न्यूटन का बल इस वस्तु पर लगा है। तो इस तरह से हमने इन सवालों को हल किया। ये सवाल सिर्फ मैंने हल के साथ भी बता दिए हैं, लेकिन आप लोग सवाल को सामने रखकर वीडियो को पॉज करके पहले खुद सोचें कि इस सवाल में आगे आगे क्या करना है, सूत्र को लिखें, अपने हाथों से लिखें और करने का प्रयास करें। जितना आप अपने दिमाग पर जोर देंगे, अपने खुद समस्या के समाधान ढूंढेंगे, तो सवालों को करने में ज़्यादा आनंद आएगा। हल देख लेंगे तो आपको सोचने को ही नहीं मिलेगा। हल इसलिए दे रखे हैं जिससे कि आप लोग परेशान ना हो कि सवाल के उत्तर कहाँ ढूंढें, जो हम सोच रहे हैं वो सही सोच रहे हैं या नहीं सोच रहे हैं, इसलिए हल भी साथ साथ तुमको कराए जा रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इनके हल खुद ना ढूंढें, खुद ना सोचें। एक बार वीडियो को पॉज करके इनके हलों के बारे में सोचें और फिर अपने हल को और इस हल को चेक करें, मिलाएं और फिर उसमें तय करें। तो इस तरह से अगर हम सवाल हल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से हमारा बल और गति के नियम वाले चैप्टर पूरा हो गया। अगले वीडियो में हम मिलेंगे गुरुत्वाकर्षण नए चैप्टर के साथ। Thank you.